आज हम लोग देखेंगे जैव विकास के बारे में और जैव विकास का क्या कनेक्शन है दस अवतार की कल्पना के साथ उसके बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आप यह बताइए कि क्या अभी जो जीव जैस स्थिति में है, मानव जिस रूप में है, अन्य जीव जंतु जिस रूप में है, क्या हमेशा से यह जीव जंतु इसी रूप में थे? तो बहुत सारे कारण बताए जाते हैं जिसमें सबसे अधिक प्रमाणिक और वैज्ञानिक एविडेंस पर जो आधारित है वह यह है कि कोई भी जीव जंतु इंक्लूडिंग ह्यूमन, मानव सहित कोई भी जीव जंतु जो अभी वर्तमान स्वरूप में है वह हमेशा से इस रूप में नहीं रहा है। निरंतर इसका क्रमिक ढंग से परिवर्तन होते रहा है, जिसको जैव विकास के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले तो यह देखिए कि इस पृथ्वी पर पहले प्रारंभिक स्टेज में कोई जीव जंतु नहीं था, कोई लिविंग थिंग्स नहीं थे। तो पृथ्वी का क्लाइमेट निरंतर चेंज होते रहा। इसी चेंजिंग की प्रक्रिया के चलते सबसे पहले बहुत छोटे रूप में जीव जंतुओं का आगमन हुआ समुद्र में। समुद्र में जो आगमन हुआ जीवों का, तो लाखों वर्षों में यह प्रक्रिया बहुत छोटे समय के लिए नहीं है, बल्कि बहुत लंबे समय में यह प्रक्रिया सब होती है। तो जब जीवों जंतुओं का आगमन हुआ समुद्र में बहुत छोटे रूप में कोशिकीय जीवों के रूप में, तब उसमें भी क्रमिक ढंग से लाखों वर्षों में पुनः विकास हुआ और अन्य तरह के जलीय जीव बने। अब उन जलीय जीवों में भी क्रमिक ढंग से विकास हुआ और कुछ ऐसे जीव बने जो जल और स्थल दोनों पर रह सकते थे। इन जीवों को उभयचर प्राणी कहा जाता है। उभयचर प्राणी का विकास हुआ जलीय जीवों से। पुनः इन उभयचर प्राणियों का भी क्रमिक ढंग से विकास होते गया और इसके बाद कुछ ऐसे जीव बने जो पूर्ण रूप से स्थलीय थे। उदाहरण हम ले सकते हैं कि जलीय जीव जैसे मछली पूर्ण रूप से जलीय जीव है। इन जीवों में ही कुछ का परिवर्तन इस तरह से हुआ कि जल और स्थल दोनों पर रह सकते थे, जैसे मेढक हो गए, मगरमच्छ हो गए, ये लोग जल और स्थल पर समान रूप से जीवित रह सकते हैं। फिर इन उभयचर जीवों का भी क्रमिक ढंग से विकास होते गया और कुछ ऐसे जीव बने जो पूर्ण रूप से स्थलीय थे, जैसे हाथी हो गए, कुत्ते, बंदर हो गए। अब इन स्थलीय जीवों में भी जीवों का क्रमिक ढंग से विकास हुआ और यहाँ से कुछ वैसे जीव फिर विकसित हुए जो वायु में भी उड़ सकते थे। इस तरह से निरंतर जीवों का विकास होते रहा है। इसी को जैव विकास कहा जाता है, Organic Evolution।
अब इसका कनेक्शन देखिए दस अवतार के साथ क्या है। तो दस अवतार में कल्पना की गई है जिन बातों की, उसका सीधा सीधा कनेक्शन इन जैव विकास से है। जैसे जैव विकास के अंतर्गत हम यह जानते हैं कि जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम समुद्र में हुई। दशावतार में पहला अवतार है, मीन्स भगवान ने फर्स्ट रूप में अवतार लिया है, वह है मत्स्य अवतार। मछली के रूप में भगवान सबसे पहले आए हैं। यह बात जैव विकास से काफ़ी मिलता है और यह इस बात का घोतक है कि जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम जल में हुई थी। मत्स्य अवतार मीन्स मछली के रूप में भगवान का आना यह सूचना देता है कि जीवन की उत्पत्ति सर्वप्रथम जल में हुई, समुद्रों में हुई। पुनः जैव विकास में हम देखते हैं कि इन जलीय जीवों से विकसित होकर कुछ उभयचर जीव बने। अब आप याद कीजिए कि भगवान का दूसरा अवतार क्या है। तो भगवान का दूसरा अवतार कश्यप अवतार है, कछुआ के रूप में भगवान ने जन्म लिया है। और आप जानते हैं कि कछुआ उभयचर प्राणी है, मीन्स जल और स्थल दोनों पर रह सकते हैं। तो एक तरफ आप देख रहे हैं जैव विकास की अवधारणा, जीवों का कैसे कैसे विकास हुआ है जलीय से उभयचर। दूसरी तरफ तरफ आप यह देखिए कि दशावतार में पहला अवतार जो था मछली, पूर्ण रूप से जलीय जीव है। दूसरा अवतार था कछुआ जो उभयचर जीव है। अब हम आगे बढ़ते हैं जैव विकास में कि इन उभयचर जीवों से ही स्थलीय जीवों का विकास हुआ है। दशावतार में तीसरा अवतार आइए, तो तीसरा अवतार है वराह अवतार। मीन्स भगवान ने वराह अर्थात सूकर, सुअर के रूप में जो है अवतरित हुए हैं इस पृथ्वी पर, जो पूर्ण रूप से एक स्थलीय जीव है। तो इसके बाद जीवों का और अधिक विकास हुआ है। अब दशावतार की तरफ बढ़ते हैं। इन्हीं जीवों में, स्थलीय जीवों में एक जीव था बंदर, जिसका विकसित रूप आज मनुष्य है। वहाँ पर देखिए भगवान का जो चौथा अवतार है वह है नरसिंह अवतार। नरसिंह अवतार मीन्स आधा नर और आधा सिंह। मानव जो बना है वह बिल्कुल जानवर से एकाएक आदमी नहीं बन गया है, बल्कि धीरे धीरे गुण आते गया है आदमी का और तब आदमी बना है। नरसिंह अवतार इसी बात का सूचक है कि आदमी जानवर से ही आया है, लेकिन एकाएक नहीं आ गया है, उसका रूप बदला है। नरसिंह अवतार इसी का सूचक है। फिर आगे आप देखेंगे पांचवा अवतार तो है बावन अवतार। भगवान बौने रूप में, छोटे रूप में इस पृथ्वी पर आए हैं। मीन्स यह इस बात का सूचक है कि जब आदमी आया तो इस रूप में नहीं था, बल्कि मानव का बहुत छोटा सा गुण उसमें था। और फिर इसका विकास हुआ तो आप छठे अवतार में देखिएगा कि छठा अवतार है परशुराम अवतार, जहाँ से पूर्ण रूप से आदमी विकसित रूप में आया है। फिर उसका क्रमिक ढंग से विकास हुआ है, उसके बाद रामावतार, उसके बाद कृष्णावतार और उसके बाद बुद्धावतार। नौ अवतार अब तक हो चुके हैं। दसवां अवतार जो कल्कि अवतार है, उसके बारे में ऐसी मान्यता है कि वह होगा भविष्य में। यह भी जैव विकास को प्रतिबिंबित करता है कि अभी भी जीवों का विकास कहीं रुका नहीं है, बल्कि निरंतर आगे की तरफ हो रहा है। और ऐसी कल्पना की गई है कि जो आने वाला अवतार होगा वह इससे भी अधिक विकसित होगा। तो यह दसवां अवतार जो छोड़ दिया गया है भविष्य के लिए कि होगा, वह इस बात का सूचक है कि जीवों में विकास केवल अभी तक नहीं हुआ है, बल्कि आगे भी होते रहेगा और वह एक अलग रूप में आगे आने वाले समय में पहुंचेगा। तो इस तरह से आपने देखा कि जैव विकास और दशावतार में क्या संबंध है। थैंक्स.